इस सिरप का उपयोग लीवर से जुड़ी सभी प्रकार की बीमारी और दिक्कत परेशानियों को ठीक करने के लिए ये सिरप उपयोग किया जाता है। और इस सिरप का उपयोग मरीज़ को क्या दिक्कत, क्या परेशानी रहती है तब डॉक्टर के द्वारा दिया जाता है, या फिर इस सिरप का उपयोग किस बीमारी, किस दिक्कत, किस परेशानी में और भी डॉक्टर के द्वारा मरीज़ को करने के लिए देते हैं। इस सिरप का डोज क्या होता है, इस सिरप का साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, इस सिरप में क्या कंटेंट्स होते हैं, इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे।
चलिए
अब हम आपको इस सिरप के यूज़ के बारे में बताते हैं, इस सिरप का काम क्या होता है। जैसे अगर किसी के लीवर में किसी प्रकार का इन्फेक्शन है या फिर लीवर से जुड़ी किसी भी प्रकार की दिक्कत परेशानी अगर मरीज़ को रहता है, तब उस समस्या में लीवर की सारी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए ये सिरप मरीज़ को दिया जाता है, जिससे अगर उसके लीवर में किसी प्रकार की समस्या रहता है वो ठीक हो जाता है। और जैसे कि पेट से संबंधित किसी भी प्रकार की अगर किसी को कोई समस्या रहती है तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है। और जैसे कि इस सिरप का उपयोग अगर किसी के यूरिन में किसी प्रकार का इन्फेक्शन, यानी हम हिंदी भाषा में कह सकते हैं अगर किसी के मूत्र मार्ग में किसी प्रकार का इन्फेक्शन रहता है तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है। जैसे कि अगर किसी अगर किसी को पेशाब करते टाइम पेशाब में जलन जलन होना, पेशाब रुक रुक के आना, पेशाब करते टाइम काफ़ी ज़्यादा दर्द होना, पेशाब करते टाइम हम कह सकते हैं एक प्रकार से भभक के जैसा महसूस होना, तो इन सारी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है।
जैसे कि
ये सिरप काफ़ी अच्छा सिरप होता है।
और
जैसे कि इस सिरप का उपयोग इनडाइजेशन की समस्या में उपयोग किया जाता है। जैसे अगर किसी को बहुत ज़्यादा गैस की समस्या रहती है, हम एक प्रकार से कह सकते हैं बार बार उसे आने जैसा लगा रहता है, उसका पेट खराब रहता है, बराबर उसे खाना नहीं पचता है, तो इन सारी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है।
दस
और जैसे कि अगर किसी को भूख नहीं लगता है, एक प्रकार से हम कह सकते हैं उसे बराबर खाने के जैसा ऐसा लगता है कि उसका पेट भरा भरा सा महसूस होता है, उसका कुछ खाने का दिल नहीं करता है। जाहिर सी बात है अगर किसी का लीवर बराबर रूप से काम नहीं करता है तो उसे भूख कहाँ से लगेगी और उसे इनडाइजेशन की समस्या रहता है, तब इन सारी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है।
और
जैसे कि ये सिरप लीवर को ताकत देता है और पाचन तंत्र को मजबूत बना के रखता है। और जैसे कि इस सिरप का उपयोग फैटी लीवर की समस्या में उपयोग किया जाता है, या फिर हम कह सकते हैं जब किसी को पीलिया हो जाता है, पीलिया हो जाता है तो क्या होता है जिसे हम जॉन्डिस कहते हैं। इस समस्या में मरीज के हाथ, पैर, स्किन पीला पड़ जाता है, आँख के नीचे भी पीला पड़ जाता है। एक प्रकार से जब उसे पीलिया नामक बीमारी हो जाता है तब उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है, जिसे हम हेपेटाइटिस कहते हैं।
और
जैसे कि अगर कोई व्यक्ति है वो बहुत ज़्यादा शराब पीता है, शराब पीने की वजह से अगर उसके लीवर में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है या फिर लीवर ख़राब हो जाता है, तब उस समस्या में उस लीवर को मेंटेन करने के लिए, यानी उसके लीवर में जो दिक्कत, जो परेशानी रहता है, अगर उसके लीवर में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है शराब पीने के कारण, तब ये प्रॉब्लम ठीक हो जाता है।
यानी
और जैसे कि इस सिरप का काम होता है, भूख नहीं लगता है तो आपको ये भूख लगने की क्षमता को बढ़ाता है, ये आपके लीवर को मेंटेन बना के रखता है। और जैसे कि ये आपके पेट से रिलेटेड जो दिक्कत, जो परेशानी रहती हैं, उसको दूर करता है। और जैसे कि इस सिरप का उपयोग पीलिया की समस्या में किया जाता है और भी बहुत सारी दिक्कत, बहुत सारी परेशानियों में डॉक्टर के द्वारा इस सिरप का उपयोग मरीज को करने के लिए दिया जाता है।
और
जैसे कि अगर किसी का पाचन तंत्र होता है जो वो मजबूत नहीं है, आप सही से भोजन नहीं कर पाते हैं, आपको भूख नहीं लगता है, तब उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है। ये सिरप आपके पाचन तंत्र को हमेशा मजबूती बना के रखता है। एक प्रकार से आपके पाचन तंत्र से रिलेटेड जो दिक्कत, जो परेशानी रहती है, वो ठीक करता है। और जैसे कि इस सिरप का उपयोग जॉइंटिस, हेपेटाइटिस या फिर पीलिया की समस्या रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है। जैसे कि आप गुटखा खाते हैं या फिर शराब पीते हैं या किसी भी कारण से अगर आपका लीवर डैमेज हो जाता है या फिर लीवर में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है, तब भी डॉक्टर के द्वारा इन सारी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए ये सिरप पीने के लिए देते हैं। सबसे ज़्यादा इस सिरप का उपयोग पीलिया से जुड़ी किसी भी प्रकार की समस्या रहता है, तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए मरीज को दिया जाता है। चलिए अब हम आपको पीलिया के लक्षण के बारे में बताते हैं। पीलिया का क्या क्या लक्षण होता है। जब किसी को पीलिया रहता है तब उसका लक्षण क्या क्या दिखाई देता है।
है।
जैसे कि जब किसी को पीलिया रहता है तब उसे बुखार आना, भूख ना लगना, जी मचलाना, उल्टी के जैसा महसूस होना और जैसे कि सिर में दर्द होना, सिर के दाहिने भाग में दर्द होना, हाथों में पीला पड़ जाना, स्किन पे पीला पड़ जाना, आँख के नीचे पीला पड़ जाना, ये सब सारे लक्षण होते हैं पीलिया के। चलिए अब हम आपको बताते हैं इस सिरप का डोज क्या होता है। जैसे कि जो सिरप का डोज होता है, डॉक्टर मरीज की स्थिति, दिक्कत और उसकी परेशानी को देखते हुए अपने हिसाब से इस दवा का डोज निर्धारित करके बताते हैं। लेकिन जो डॉक्टर एडल्ट में इस दवा का डोज निर्धारित करके देते हैं वो 10 एम एल सुबह, 10 एम एल शाम को पीने के लिए बताया जाता है। चलिए अब हम आपको इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताते हैं। इस सिरप का कोई खास साइड इफ़ेक्ट नहीं देखा गया है, लेकिन फिर भी ओवरडोज की मात्रा में लेने से जैसे कि आपको बहुत ज़्यादा नींद आ सकता है, एक प्रकार से हम कह सकते हैं आपको डायरिया की समस्या हो सकता है, आपके पेट में दर्द हो सकता है और आपको नींद के जैसा महसूस हो, हो सकता है, आपको डिजीनेस के जैसा महसूस हो, हो सकता है।
इसके
अलावा अगर आपको और भी कोई साइड इफ़ेक्ट दिखे तो तुरंत ये सिरप बंद कर दें और अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से एक बार संपर्क करें। इसके अलावा अगर आपको और कोई दिक्कत और कोई परेशानी है तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से आप ज़रूर संपर्क करें। कभी भी आप कोई भी सिरप, कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन आप अपनी मर्जी से उपयोग ना करें। अगर आपको दिक्कत परेशानी है तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क ज़रूर करें।